हेलो फ्रेंट्स वेल्कम ट्यू माई यूट्यूब चैनल आउ सीखे कुछ नया में आपका एक बार फिल से स्वागत है प्रेंट्स आज का हमारा ट्रोपिक है बीजगनित के कुछ प्रमुक सूत्र और उनके आधार पे आने वाले प्रशन बीजगनित के सूत्र तो बहुत है लेकिन मैं आज आपको आठ सूत्र बताऊंगा और इनके आधार पे जो कंप्टिशन एक्जाम्स जाने आपका सीटेट, यूपीटेट या कोई भी परतियोगता परिक्षा हो उसमें जो कोशन्स आते हैं इनके आधार पे उस तरह कि मैं एक एक कोशन लेके आपके बताऊं यहां पर माइनस है बस इतना फरक है यहां पर माइनस आ गया तो क्योवल यहां पर माइनस आएगा यहां पर हमारा प्लस ही रहेंगा यह आपको ध्यान रखना है तीसा सुटर है A प्लस B का होल स्कार प्लस A माइनस B का होल स्कार एक्वल टू ब्रैकित में A स्कार प्लस B स्कार जोरता है A Ī्लस B का होल cube equal to a cube plus b cube plus 3ab bracket में a plus b a minus b whole cube equal to a cube minus b cube minus 3ab bracket में a minus b उसके बाद हमारा साथ वा है a cube plus b cube इसमें फर्क है इसमें a plus b ka whole cube है और इसमें a cube plus b cube अलग अलग है इस तरह गार आता है a cube plus b cube equal to a plus b a square minus ab plus b square और इसी तरह a minus b cube equal to a minus b a square plus ab plus b square इन पे आधार इन दोनों सूत्र के आधार को ज़्यादा तरकोशनल आते है इसमें ध्यान लगने वाली बात यह है a cube plus b cube पहले bracket में plus ही है लेकिन इसमें यहाँ पर minus है यह जी की गलती नहीं करेंगे आप इनको धन से याद कर लेंगे one four four plus two into four five six into one four four इस तरह का कोशन आजाता है कि इसे सोल कीजिए अगर आपके आपके सर्वस्वमिगा या सूत्र आपके याद है तो आप इसको बड़े आसानी तरीके से कर सकते हैं देखिए four five six और four five six दो बार आया one four four one four four दो बार आया और यहाँ two आया और यहाँ प्लस का निजान आया हमें पता चल जाना चाहिए अगर हम four five six को a माल लें और इसको b माल लें तो यह हमारा होगा a into a यानि कि a square यानि 456 का square प्लस 144 का square दोनों square है और यहाँ पर प्लस का निजान है इसका मतलब क्या है a square प्लस b square प्लस 2ab यानि कि 2 into 456 into 144 अब आप देखेंगे हमारा जो पहले वाला सूत्र है a square प्लस b square प्लस 2ab यह हमें दे रखा है 456 हमारा a है यह हमारा 144 है यहाँ पर 2b है यहाँ प्लस का निजान भी है क्योंकि यह प्लस का है माइनस a b यह formula हमारा लग रहा है हम क्या काम करेंगे इसे ऐसे कर देंगे यानि कि a प्लस b का whole square यानि कि a हमारा क्या है 456 और b क्या हमारा 144 का whole square whole square हो जाएगा दोनों को जोड़ देंगे च्छे और चार दस पांच और चार नो और एक दस पांच और एक चार एक पांच और एक छे यह हो गया आपका 600 का square अब आपको 600 का square करना है यानि 600 की 600 बें गुना करेंगे 6 का square होता है 36 और 2 zero का square हो गया हमारा 4 zero यह question हमारा हो गया इसका answer हमारा यह आगया 287 287 into 287 plus 269 into 269 और माइनस 2 into 287 into 269 अब देखिए यहाँ पर भी square है यहाँ पर भी square है फर का होँआ फर्किवर माइनस की निसान का हुआ एक इसमें प्लस का निसान था इसमें माइनस का निसान था इसका मतलब जो है हमारा पहला सूत्र नहीं लगेगा हमारा दूसरा सूत्र इस question में लग जाएगा क्या लिख देंगे 287 का square क्योंकि दो बार आया है प्लस 269 का square माइनस 2 इन्टू 287 इन्टू 269 यह हमारा होगा a square अगर 287 को a माने और इसे b माने इसे भी यह होगा यह भी यह भी तो हमारा जो है यह इसका माइनस वाला लग जाएगा तो हम इसे जीता लिख देंगे यह फूर्फला हो गया आप इसे हम ऐसे convert कर देंगे a माइनस b का whole square यानि की 287 माइनस 269 का whole square अब 287 में से 269 को बटा देंगे 77 में से 9 गए 8 और यहां बचके आप 77 में 6 गए 1 यानि 18 का square आ गया और 18 18 की multiply हम कर देंगे 18 और 18 की हम multiply कर देंगे आठ ते 64 हांसिल कुछ है आठ आठ से 14 है आठ एक कितना जाएगा तीन सो चोबिस आपके याद भी होना चाहिए तीन का square आपका सीदा का सीदा तीन सो चोबिस इसका answer आ गया यानि कि हमारी दो सबस्रमी काओं पर आता है हमारे question हो गए अब हम को ती आठ से देखेंगे और आपके सबस्रमी का याद है तो यह question आपको बहुत ज्यादा एजी लगेंगे अब नेक्ट लेते हैं एक्ट लेते हैं Example 987 Plus 569 का Squire Plus 987 Minus 569 का Squire Upon 987 Into 987 प्लस 569 इन्टु 569 इस तरह का question भी आपका exams में आ जाता है अब आप देखेंगे 987 यह हमारी एक digit हो गई 569 यह हो गई यह हो गया हमारा A यह हो गया हमारा B यह हो गया हमारा A यह हो गया हमारा A A B B यानि कि उपर तो हो गया A फ्लस B का 249 एक 149 एक 137 ओक इसके जहें हम A प्लस B का स्कॉर्ड प्लस A मैंनस B का स्कॉर्ड इसकोर्ड लीख सकते हैं चैसे करेंगे हम 2 A हमारा जाय है 987 का इसक्वायर प्लस 569 का स्थिधा हमें फर्मुला लगा दिये अपूर्ण यह दो बार आया इसे दो बार लिख देंगे 987 का स्क्वायर प्लस 569 का स्क्वायर देखें अगर आपके सूत रियान है तो आपको कोश है विल्कुल ही आसान लगेगा हमने देख लिया a plus b ka square a minus b ka square यानिक a plus b ka square a minus b square equal to two a square plus b square हमने लिख दिया two a square plus b square और नीचे a square plus b square अपने आप ही है इससे हमारा ये पूरा है पूरा कट जाएगा किवल क्या बचेगा two और two इसका answer होगा इतना वड़ा question और answer आपका two आ गया आप आसानी से कर सकते हैं आपके option में two मिलेगा उसके बार next एक ले ले लेते हैं example 896 896 plus 489 का whole square minus 896 minus 489 का whole square पहले में प्लस था और इसमें माइनस इतना होगा याद है अगर आपके शर्व समय का याद है a plus b का whole square minus a minus b का square पहले में प्लस था और इसमें माइनस इतना फ़र के यादि कि सर्व समय का हमारी change हो गई तो दूसरी हमारी सर्व समय का कौन चे लेगी a plus b का square minus a minus a square equal to 4ab यादि कि अगर हम इसे a माने इसे b माने तो a plus b का square minus a minus b का square equal to हम क्या लिख सकते हैं इसे सीधा 4ab लिख सकते हैं ये हमारा a हो गया ये b हो गया हम सीधा इसे लिख सकते हैं 4 into a a क्या है हमारा 896 into b क्या हमारा 489 489 अपोन 896 into 489 हमने लिख दिया सबसमी का हमारे यावती 896 से 896 हमारा कट गया 489 से 489 हमारा कच गया हमारे पास आंसर आया 4 यानि कि इसका आंसर हमारा 4 आ गया कोई दिकत कैने इस तotomार का हमब बड़े आसानी तरीके से कर सकते हैं अगर हमारे संब्समी काएं याद हैं इसके बाद हम एक दो एके जंपन और ले लेते हैं अभी हमारी चार संब्समी काएं और बची और बची हैं जिनके आदार पर हमीकुश्यंट करने की next example लेते हम force 743 into 743 into 743 plus 257 into 257 into 257 upon 743 into 743 minus 743 into 257 plus 257 into 257 इस एक को हम ए माल लेंगे एक को भी माल लेंगे हमने ए माल लिया यह भी ए है यह भी ए यह बी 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 यह ए यह ए यह ए यह बी यह ए बी और यह बी इसे भी लिख सकते है 4743 का होल क्यूब क्योंकि तीन बार आया प्लस 257 का होल क्यूब अपोन 743 का स्क्वाइर माइनस 743 इंटो 257 प्लस 257 का होल स्क्वाइर अब हमारे पास उपर AQ प्लस BQ का फॉर्मला है AQ प्लस BQ का हमारे पास यह फॉर्म этому है इसके जैगे हम यह लिख सकते है यानि की A प्लस B A हमारा यह है इसके जैगे लिख देंगे हम A प्लस B यानि कि 743 प्लस 257 और दूसरे बैकेट में लिख देंगे A square यानि कि 743 का square माइनस अगरा हमारे याद है 743 इंटू 257 प्लस B square यानि कि 257 का square 257 का square upon हमें अब नीचे लिखने के ज़रत नहीं है क्योंकि अब पता चल गया जितना ये है उतना ही नीचे ये है 743 का square माइनस 743 इंटू 257 प्लस 257 का whole square यानि कि ये जो है ये और ये सेम है ये आपस में कट जाएंगे हमारे पास बच गया 743 प्लस 257 इन्हें सीदे सीदे हम जोड़ देंगे साथ और तीन दस पांचा चार नो और एक दस साथ और तो नो और एक दस इसका अंज़ा सीदा हजार आ गया हम इस तरह के question बड़े आसान तरीके से कर सकते हैं अब मैं थोड़ा स्पीड से करूगा आप समझ चुके हैं 689 इन्ट 689 इन्ट 689 मैंनस 278 इन्ट 278 इन्ट 278 अपोन 689 इन्ट 689 इन्ट 689 इन्ट 278 इन्ट 278 आप देखेंगे उपर AQ मैंनस BQ का मारा पुरूला लग रहा है 689 का होल क्यूब मैंनस 278 का होल क्यूब अपोन 689 इन्ट 689 इन्ट इन्ट 278 इन्ट 278 का होल क्या करेंगे इसमें AQ मैंनस BQ का फूर्मूला लगा देंगे यानि किसकी देंगे यह लिख देंगे A मैंनस B यानि 689 मैंनस 278 एक ब्रैकेट में लिखेंगे और दूसरे बैकेट में लिखेंगे हम A स्क्वाइर 689 का स्क्वाइर प्लस 689 इन्ट इन्ट 2 सेवन्ट इएत प्लस 278 का होल क्यूइर और नीचे भी हमारा यही है 689 का whole square plus 689 into 278 plus 278 का whole square इससे ही हमारा कट जाएगा और इन दोनों में से इसे यह हमारे पास आगया 689 minus 278 9 में से 8 गए 1 8 में 7 गए 1 6 में से 2 गए 4 यह हमारा answer आगया इस तरह से हम सबसमी का पादाय कोई भी कोश्चन हम बड़े आसान तरीके से हम कर सकते हैं कोई भी सबसमी का आजाए हमारी इस तरह की हम बहुत सारे कोश्चन कर सकते हैं आज की वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगा और इससे अधायत जो question मुझे मिलेंगे मैद हो सकता है अपना सारा मैद पूरा करने के बाद जब दुबारा revise करेंगी हम तब कराएं इस तरह के question अगर आपको मिलते हैं तो आपको निक करके देखें इसके बाद भी अगर आपको कोई problem आती है तो आप मुझे message कर सकते हैं वीडियो के नीचे message कर सकते हैं मेरे whatsapp number 9760017354 पे message कर सकते हैं और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को like कीजे, share कीजे और अभी तक अगर आपने मेरा channel subscribe नहीं किया हुआ है तो वीडियो के नीचे rare color का subscribe का button होगा आप उसे दबाएंगे तो वो rare से white में change हो जाएगा और होँआ पर subscribe लगा आगा उसके बाद एक घंती का bell का icon आएगा आप bell के icon को दबाएए जिससे आपको सारी notification मिलते रहेंगे और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को share कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए धन्यवाद